नमस्कार यह यूनिवर्स यह ब्रहमांड मुझसे और आप से हमेशा बात करने के लिए तयार है रादर आप यूं कहें कि यह बात कर रहा है और क्यों ना करें यह कोई विशेश बात नहीं है आखिर हम इसी यूनिवर्स के तो पार्ट है आप यूं समझे के आप एक चुका हूं माल लेते हैं आपके सामने एक इनफाइनाइट एक बहुत अनंत जील है उसमें पानी है उस पानी में से आप एक बूंद लेते हैं पानी की तो क्या बूंद का केरेक्टर वही केरेक्टर नहीं है जो लेक का है आपका जवाब होगा हां तो जब दोनों का केरेक हम basically एक ही energy से पैदा हुए हैं उसी energy के द्वारा हम operated हैं और उसी energy में एक दिन हम मिल भी जाएंगे इसी को हम generator, operator और destroyer का नाम देकर God word को पुरा कर लेते हैं असलियत में हम इसी का ही representative हैं quantum physics भी यह कहती है कि आप और मैं एक ही energy के part हैं हमारे molecules के परे atoms और atoms के परे जो सब atom और उनके परे micro atoms हैं उनके परे अगर कुछ है तो सिर्फ एक ही चीज है जो मुझे में और आप में common है वो है universal energy इसका मतलब यह है कि अगर मैं universal energy ही हूं तो universal energy में जो भी wipes आएंगी जो भी तरंगे आएंगी वो निश्चित रूप से मुझे भी प्रभावित करेंगी यह quantum physics का रूल है quantum physics ओलेडी प्रूव कर चुकी है कि दो atom एक ही metal के जब उन्हें अलग रखा गया और एक metal में current दिया गया तो दूसरा atom उसी तरह से charge हो रहा था यह कमाल की बात थी बिलकुल यही मैसेज हमें मिलता रहता है तो अगर आप यह आज जानना चाहते हैं कि क्या ब्रहमांड आप से बात कर रहा है तो यह चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल आइकन को आप प्रेस कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन समय से मिलते रहें यह खुबसूरत वीडियो आपके बिलीफ को आपके जीवन को बहतर करेंगी यह मैं आपको अश्योर कर रहा हूं चलिए बात करते हैं कि किस तरह से आकिर हम इस युनिवर्सल मैसेज को पढ़ें पहली तो बात यह है फ्रेंड्स के हमें युनिवर्स हमेशा मैसेज बेज रहा है यह सिग्नल्स हमें मिलते रहते हैं कुछ चीज़े हमारी लाइफ में ऐसी होती हैं जिनके पीछे कोई भी रीजिनिंग नहीं है उनके पीछे आप ये कई बार आप बता देते हैं कि आपका कौन मित्र परिशानी में चल रहा है कई बार आपको लगता है कि रात को एक फीलिंग आपको आ रही थे कि आपके परिवार का सदश्य कोई दूर रहता है वो इस वक्त ठीक नहीं फील कर रहा है और आगली सुभा जब आप उनसे बात हम चल रही है या कि अप बिमारी यह मैसेज और यह सिगनल हमें रोज मिलते रहते हैं लेकिन हम इन स्जीनल को इसलिए नहीं पकड़ पाते क्योंकि हमें इन्हें पकड़ने का मालूँ अइमीं पता ही नहीं है इसका एक बड़ा reason यह है कि हमारे बीच में मेरे और मेरे हैं तो मैं पहले चीज़ को लिखता हूं आपका language barrier बेसिकली यह barrier क्या है यह प्रतिरोध क्या है यूं समझेए कि आपके पास एक language है जिसको आप मात्र भाषा कहते हैं एक language है या जो आपने सीखी English हो सकती है हिंदी हो सकती है या कोई भी language हो सकती है आप यह मानते हैं कि पूरी यूनिवर्स आपको इसी language में बात करें यह possible नहीं है यह तो आपकी भाषा है जो आपने इन sounds को create करके एक meaning दिया है यद पी यूनिवर्स में भी sounds होती है लेकिन निश्चित रूप से वो इस तरह की भाषा में convert नहीं होती दूसरी भाषा हमारे पास होती है non-verbal यानि कि हम अपने action से लोगों को बताते हैं यह भाषा भी आपको यूनिवर्स यूज्वली नहीं देता है तो पहला barrier आपके पास language का है इसी लिए आप उसे समझ नहीं पाते हैं लेकिन signals आपको मिलते रहते हैं यह तो आपने एक बार नहीं हजारों बार महसूस किया है कि आपको पैसे की जरूरत थी और उस जरूरत को पूरा करने के लिए आप मारा मारी कर रहे थे लेकिन तभी last moment पर ऐसा हुआ कि किसी ने आपको वो पैसा आपके घर पर लाकर दे दिया जिस पैसे को आप मांग रहे थे कोशिश कर रहे थे तब नहीं मिला और तभी एक unexpected सोर्स से आपको पैसा मिल गया कई बार ऐसा होता नहीं कि आप किसी समश्या से घरे होते हैं कि अचानक कोई अजनभी आप से कुछ बात कह देता है और वो बात बिलकुल उसी problem का solution होती है को बदल लेते हैं यह हर एक आदमी के साथ होता है लेकिन हमारे पास चुकि language का barrier है इसलिए हम इसे पकड़ नहीं पाते हैं अगर आप इसे पकड़ना चाहते हैं तो अगली बात आपको यह करनी होगी friends कि आपको एक pure desire रखनी होगी अगर आप इन signals को पकड़ना चाहते हैं तो अब मैं आपके साथ तरीके शेयर करूंगा पहला तरीका है कि आपके पास एक pure desire होनी चाहिए आप आज माने के लिए नहीं यह नहीं कि आप सिर्फ आज मारे हैं कि आज मुझे मुझे मुसीबत है अगर तुम में दम है भ्रहमान तो मेरी help करो यह आपका attitude ठीक नहीं है ऐसा attitude मैंने बहुत लोगों का देखा है जब वो मुसीबत में होते हैं तो यह मानते हैं कि अब पूरा universe उनकी help करने के लिए और उनके अंदर जो एक contempt होती है एक disrespect होती है वो बहुत गलत होती है असलियत में यहां पर आपके पास gratitude होना चाहिए prayer होनी चाहिए एक तरह का आ energy आपकी तरफ फुलो होती है जब भी आप सीधे खड़े होंगे एक एहम के साथ एक एगो के साथ यह energy कभी आपके साथ नहीं जुड़ेगी क्योंकि याद रखेगा universal energy में कभी एहम या एगो नहीं है यह बहुत ही flexible है moveable है intelligent है और यह हमेशा pure thought को पकड़ती है यह कभी भी अद्वयत सिध्धान्त या monism के जो सिध्धान्त हैं उनमें पढ़ लीजेगा पहले से यह तैय हो चुका है 200 सालों से इसी अद्वयत सिध्धान्त को या monistic theory को पूरा Europe follow कर रहा है और यह सिर्फ मानने की बात नहीं है अब तो इसे जानकार प्रूव भी कर चुके हैं अब सवाल उठता है कि अगर हम एक pure intention लेकर जुड़ना चाहें तो फिर हमें कैसे वह signals मिलेंगे या language कैसे मिलेगी और यहीं से मैं अब आपको बताना शुरू करूंगा पहली चीज़ है फ्रेंड्स के जब भी आप इन signals को पकड़ना चाहें तो आपको क्या करना है कि आपको प अपनी अटेंशन को पे करना है अब मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं और इसका पाइदा ले सकते हैं इन चीजों को अगर आप जीवन को आज से बदल सकता है पहली बात तो यह जब भी आप universal powers के साथ जूड़ना चाहें तो आप हमेशा अपने जो मन की intention है उसे एक intensity के सा साथ रखें माल लेते हैं आपको पैसे क्या वशक्ता है माल लेते हैं आप किसी ऐसी बीमारी सिग्रसी थे जो ठीक नहीं हो रही है तो एक इंटेंसिटी के साथ अपनी प्रेयर के साथ कनेक्शन फील करते हुए युनिवर्स से और आप अपनी जिग्यासा रखें जिग्यासा रखते हुए आपके पास सरंडर आभार प्रेयर रिक्वेस्ट ये भावनाई होनी चाहिए लेकिन कई बार ये भावनाई हम पीछे छोड़कर अपने अंदर एगो एहम कहते हैं कि देहिक देविक भोतिक तापा राम राज का हुना व्यापा कहते हैं कि राम राज में तुलसी राज जी कहते हैं कि तीन तरह के ताप नहीं थे तीन तरह के बुखार नहीं थे देहे का बुखार नहीं था यानि कि आज अगर हमारी देहे हमारी बोड़ी अच्छी बन जाती है तो हम शो करते हैं पूरे वल्ड को कि देखो मैं कितना को जो आपकी प्रेयर को खराब कर देता कोई भी आहम दूसरा है देविक कई बार कुछ लोगों को देविक शक्तिया मिलनी शुरू हो जाती है और वह इन शक्तियों को मिस्यूद करना शुरू करते और उन्हें एक घमंड हो जाता कि मैं जो भी बोलूंगा वही मैं कर पर हम क्या गरते हैं? कि इस भौतिक ताफ के शिकार हो कर, कई बार उन एक्षन्स को, उन रिजल्ट्स को create करने लगते हैं, जिसमें हमारा refresh चुपा होता है, बदला चुपा होता है, विबिया चुपा होता है, इतु attempt इर्शय चुपी होती है, हमारी मरी हुई सेल्फ इमेज बेसीकली एक एहम के रूप में लोकों को दिखाई देनी शुरू करते तो जब भी आप देहिक देविक भोतिक ताप में होंगे तब तब आप यूनिवर्स के साथ नहीं जुड़ेंगे पे अटेंशन का मीनिंग यह है कि जब भी आप कोई रिक्वेस्ट करें कोई अपनी जिग्यासा चोड़े यूनिवर्सल पावर के पास तो उसमें ब्रहमांड आपको कुछ सिगनल दे रहा होगा यह सिगनल बड़े ही यूनिक है अगर मैं अपनी लाइफ के पास्ट में जाओं और मैं देखू किन चीजों ने मुझे बदला है तो वो छोड़ छोड़े सेंटेंस थे जो अनेक्सपेक्टिड वे में मेरे सामने आ गए उससे ही मैंने अपनी सफलता को जिया है उससे ही ज पोट याद रखे का कोई महापुरुष आपको बताने नहीं आता कई बार वो किसी के टी शर्ट पर लिखा होता है कई बार किसी के कार के पीछे उस गिलास पर लिखा होता है और उसे आप पढ़ लेते हैं और वो अच्छानक आपके जीवन को बदल देता है एक छोटी जि अपने पार्टिसिपेंट को अपनी वक्षोप में बताता हूं एक समय था जब मैं 31 का था और मेरे घुटने खराब हो रहे थे रियूमेटाइड अर्थ्राइटिस की वजह से टैप्टिकल सर था एंग्जाइटी थी उस समय मेरे माइंड में इतनी स्ट्रेस भरी हुई थी कि उस स्ट्रेस की वजह से मेरे घुटने खराब होने लगे और मैं पूरी तरह से मेरे सामने अंधेरा था अच्छानक मुझे अपने गाव जाने का मौका मिला होली का समय था और होली के समय क्योंकि हमारे एरिया में थोड़ी सी सर्दी होती है गन्ने का लास्ट सीजन चल होता है तो गन्ना पक कर बहुत मीठा हो जाता है हम गाव के लोग हैं तो गन्ना खाने का हमें शोक रहता है तो मैं ऐसी जंगल में घूम रहा था मेरी गर्दन लटकी हुई थी और अचानक मुझे मेरे गाव के एक आदमी ने आवाज लगा लिए अरे आजाओ यार गन्ना चूसेंगे शाम का वक्त हो रहा था मैंने अपना मूड खराब होई रहा था मैंने का चोड़ो यार तुम चूसलो उसने का नहीं आओ तो गाव में एक जो आत्मिक भाव होता है मैं उसके तरफ खिचा चला गया और उसे यह नहीं पता था कि मैं किसी परिशानी में गुज आनल था और वहे अस रहा था कि देखो में भी परिषानी में गुजर रहा हूं और उससे यह नहीं आचाने के अप आट के मैं तो यह और उकिए यह रहेंगे और बस यही वह मॉमेंट था SI इसको मेरे माइंड ने पकड़ लिया कि यार वो अच्छे दिन थे वो भी नहीं रहे तो यह बुरे जो चलने यही कहा रहेंगे और जो एक आदमी के अंदर एक सुसाइडल थोट आता है वो खतम हो गया आप यकीन नहीं करेंगे कि मार्च में होली होती है और में में मैं अप आपने एंट्रेप्रिनियोर्शिप को लागू करते हुए खड़ा हो चुका था इतनी जल्दी यह मिरेकल्स आपकी लाइफ में होते हैं बशरते की आप इन सिगनल को समझना शुरू करें दूसरी बात जब भी यह सिगनल्स आएंगे कई बार आपको वीज्वल्स आएंग थो walay को दिश आपकी बघल में फड़ा कखड़ा हूआ कोई व्क्टी कह देगा कई बार और आपको रात को ड्रीम आएगा और ड्रीम में पता चलेगा कि आपको कुछ बता के गया है कोई कि आपके लिए ये अपॉच्छिनिटी ठीक है आपके लिए ये चीज ठीक है, आपके लिए ये चीज ठीक है, कई बार कोई आपसे मिलने आएगा और वो अपनी कहानी बता कर सड़नली किसी कमपनी का नाम बता कर चला जाएगा और आप पाएंगे कि कुछ महीनों के बाद आप उसी कंपनी से डील कर रहे हैं या उसके साथ बिजनिस कर रहे हैं या उसमें जोब कर रहे हैं याद रखे का यह signal यूजवली डिवाइन होते हैं तो आपको attention pay करने के लिए आपके पास 5 senses होती हैं आपको चीज़ों को visually देख लाएंगे इसी लिए याद रखेगा जितने भी महापुरुष हैं जितने भी संगीत कारें जितने भी राइटर्स हैं उनके पास हमेशा एक notebook और pen हमेशा रहता है कई पर वह बंद करते हैं और सबनली उनको एक थोट आता है एक आईडिया आता है और वह थोट को आईडिय अधिकांश लोग ये लिखते हैं। राइटर्स ये लिखते हैं कि जब वह किकाताब Couric लिख रहे थे तो उनको राइटर्स ब्log आये थे। ईसको आगे बढ़ाना है और जैसे वह आगे बढ़्राना शूरू करते हैं उनका नोड़ उनकी movie फिट जाते है ऐसे ही संगीतकार जब उनके पास को एक ब्लोक आ जाता है कि संगीत की दून अच्छी नहीं मिल रही है जो भी आइमीन वो बना रहे हैं वो हिट नहीं होगी तो उनको सपने में एक ख्याल आता है बैंजीन का फॉर्मूला भी सपने में ही बनाया गया था कई बार आपके रुके हुए डिसिजन्स आपको सपने में मिलते हैं तो डू बिलीव यूर ड्रीम से लेकिन ड्रीम का नुकसान यह होता है कई बार या एक चैलेंज आता है कि जैसी आपके आँख खुलती हो एकदम से समाप्त हो जाते सुबह तक याद नहीं रहते अगर आपके पास ब्रहमान में कुछ बोलकर गया है और आपको एक रास्ता मिल जाएगा। और कई बार आपको प्यूंग आएगी कई वार आपको स्मेल आएगी। इनके कुछ मीनिंग है आपकी लाइफ में याद रखेगा। ये ऐसे ही नहीं रूंग चल रहे हैं बलकि इनके फिछे कोई म कोई मीनिंग है इन मीनिंग को पहचानना होगा इसके बाद जो सबसे बड़ी बात है जब भी आपके पास मिरेकल आएगा या ब्रहमांड आपसे कुछ कहना चाह रहा है वो यह है कि आपके पास उस समय रोड ब्लोक्स आएंगे वाट आज दा रोड ब्लोक्स आप बड़ी महनत करके कुछ सिचुएशन तयार करेंगे कि बही मैं मेहनत कर रहा हूँ और मैं इस एक्जाम की तैयारी कर रहा हूँ और सुड़नली ऐसा कुछ होगा कि आपका सेलक्शन नहीं होगा आपका काम अच्छा चला था कि अनेक्सपेक्टिड कोई ने कोई बाधा आ जाएगी आप एक प्रोग्रेस करने की आप कुछ कोशिश कर रहे थे कि अचानक रोड़ ब्लोक आ जाएगा याद रखेगा यह मैसेज है यह मैसेज है यह संदेश है ब्रहमांड का कई बार आप देखेंगे कि आप बड़ी महनत से किसी काम को करते हैं वो चलता ही नहीं है इसलिए नहीं चलता है क्योंकि आपके लिए कुछ बड़ा सोचा हुआ है ब्रहमांड ने वो आपको मैसेज दे रहा है ऐसे में लोग एक गलते करते हैं कि वो रोने लगते हैं यानि कि अपनी शिकायते रखने लगते हैं शिकायते मत रखिए बलकि स्विकार करिए अगर आपने अपने जीवन में बस आपकी छूट गई है तो आराम से यकीन रखिए कार आपके लिए आ रही है अगर आप इन्हीं सिगनल की बात करें तो अगला सिगनल मैं आपके बात करूँगा इसे हम प्री कोगनिशन कहते हैं कई बार मैं अपने गौड ओफ मीरेकल की वक्षोप में लोगों को पढ़ाता हूँ प्री कोगनिशन का मतलब है कि कई बार आप अपने पूरे बोध में रहते हुए यह नहीं कि आप सो रहे होते हैं सदले आपको फ्यूचर की घटना दिखाई देने लगती है कि ऐसे होगा और कई बार लोग आपसे कहते हैं यार तुम भला सोचा करो तुम जो भी कहते वही हो जाता है इसलिए हो जाता है क्योंकि आपको सिगनल मिल रहे हैं और कई बर यह सिगनल डिफेरेंट तरीके से मिलते हैं जो लोग बैमें की सीगनल मिलते जरूर है के future में यह होने जा रहा है future में इतना पैसा आपको मिलेगा future में आदमी आपसे माफी मांगेगा future में आदमी आपको धोका देगा और जब आपकी feeling गर्ठ फीलिंग के साथ जुड़ आएंगा मतलब होता है पेट के ओपर जो आपकी feelings आती यह डिवाइन होती एक और है इसको में प्रीकोगनिशन कहते हैं यह होती है हमारी कलेयर वोयंस को मीनिंग है कि जब आप किसी भी present की या पास्ट की घटना को दुबादा सोचते हैं कि ये मेरे साथ क्यों हुआ था और उसका कनेक्शन आपको कोई ना कोई डिफरेंट मिलता है उस रिजल्ट से जो आपने सोचा था ठीक है ना कई वारे आप कहते हैं यार मेरी कार वहां खराग क्यों हुई थी उस आदमी ने मुझे धोका क्यों दिया था मुझे उ जब आपको ये सेंसिज आने शुरू होती हैं ब्रहमांड की तरफ से इसे हम कलेयर वहन्स कहते हैं और एक चीज और भी है आपके साथ मैं शेयर करना चाहूंगा एक होती है आपके पास कि आप बैठे हुए अचाना कि आपकी फिलिंग बदल जाती है ये फिलिंग याद र सेप्शन आपकी सेंसिज चीजों को पकड़ रही थी उससे ज्यादा चीजों को पकड़ रही हैं और आप कहते हैं कि मुझे बेचानी सी हो रही है और आप इसे पकड़ भी लेते हैं ठीक है ना एक चीज और भी है अब सवाल उटता है कि आप यह कहें कि अगर मुझे सिग और होमवर्क के बाद मैं आपको एक गिफ्ट दे रहा हूंगा होमवर्क यह है फ्रेंट्स के जब तक आप मेरे गाइड़ेड वीजवेलाजिशन को जो मैं आपके लिए फ्री ओफ पोस्ट एक दोस्त की तरह आपको दे रहा हूंगा तब तक आप सिर्फ अपने चारों जाएगा और यह मीनिंग और बहतर कब होगा जब आप अपने वीजवल सेंस को आप अपने कानों की सेंस को आप अपनी आपनी स्मेल और टेस्ट की सेंस को और और आप अपनी इंट्यूशन पावर यानि कि पहले से किसी चीज का आपको बोध हो जाता है उस पावर को जब आप डवलप करेंगे और उन्हें डवलप करने के लिए मैं आपके साथ एक चीज़ शेयर करूँगा मैं आपके लिए एक खुब सुरत बहुत ही प्यारा शेयर कर रहा हूं इसका मतलब है कि मैं अब डिले नहीं करूँगा जल्दी ही एक या डेड़ वीक में आपके साथ ये वीडियो शेयर कर रहा हूंगा और आप अपनी सेंसिस को डवलप करिएगा ताकि आप ब्रह्मान से आने वाले सभी मैसेज को प्रोपरली सुने और उन झाल है